Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four, find five rational numbers between three by five and four upon five. तो इसको सॉल्व करने के लिए हम यूज करेंगे एलसीएम मेथड। एलसीएम मेथड ऐसा मेथड है जिसके हेल्प से आप किसी दो नंबर के बीच में आप जितना चाहें उतने रेशनल नंबर फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम दिखाते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। question no 4, यदि आपने question no 3 देखा होगा तो आप समझ गए होंगे कि कैसे करेंगे। ओके, तो चलिए इसको देखते हैं। Three one five and four one five में कैसे निकालेंगे। वी हैव, देखिए सबसे पहले क्या करना होगा कि जो नंबर दिया रहता है उसमें देखिए कि डिनोमिनेटर इक्वल है कि नहीं। देखिए थ्री वन फाइव यहाँ पर दिया हुआ है और दूसरा नंबर यहाँ पे फोर अपान फाइव। तो हम देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है ऑलरेडी। तो हमें क्या करना है कि न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में देखना है कि अब कितने इंटीजर्स हैं। तो कोई भी इंटीजर नहीं है इनके बीच में, मतलब कि थ्री के बाद जस्ट फोर ही आता है। तो अब क्या करना होगा कि हमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऊपर और नीचे, ताकि इन दोनों के बीच में, मतलब थ्री और फोर के बीच में डिफरेंस बढ़ जाए। तो ये, ये बताइए, यदि हम थ्री में कुछ नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव में भी करना पड़ेगा। तो जो यहाँ करेंगे जिस नंबर से वही यहाँ भी करना पड़ेगा, और देखना होगा कि कितना ये इंक्रीज हुआ। न्यूमरेटर जो है और डिनोमिनेटर, सॉरी डिनोमिनेटर तो मतलब सेम रहेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों में करना पड़ेगा, और ऑलरेडी डिनोमिनेटर जो है इक्वल रहेगा हमेशा। लेकिन न्यूमरेटर जो है चेंज हो जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं, यहाँ पर देखिए फाइव निकालना है ना, फाइव रेशनल नंबर्स, तो हम करेंगे यहाँ पर फाइव में एक ऐड कर देंगे। तो यदि आप फाइव में एक ऐड करते हैं तो मिलेगा आपको सिक्स। तो सिक्स वह नंबर है जिसे मल्टीप्लाई करने पर एग्जैक्टली फाइव नंबर्स मिल जाएंगे इन दोनों के बीच में, और बहुत आसानी से देखिए कैसे मिलते हैं। तो multiplying by six in this and this also we will get three into six upon ये मिल जाएगा फाइव इंटू सिक्स, और यहाँ भी हो जाएगा four into six upon five into six. तो यहाँ पर क्या मिला हमें मल्टीप्लाई करने पर, यहाँ मिला सिक्स एटीन, एटीन अपान ये हो जाएगा फाइव सिक्स थर्टी, और यहाँ मिल जाएगा फाइव फोर सिक्स ट्वेंटी फोर अपान फाइव सिक्स थर्टी। देखिए डिनोमिनेटर सेम है यहाँ पर, लेकिन न्यूमरेटर जो है अलग अलग हो चुका है, मतलब कि थ्री था पहले और फोर था, अब हो गया एटीन और ट्वेंटी फोर। तो देखिए थ्री और फोर के बीच में नंबर ऑफ इंटीजर्स जीरो थे, कोई भी नहीं था, लेकिन एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच में बहुत सारे इंटीजर्स मिल सकते हैं, और जितने भी इंटीजर मिलेंगे उन सबका यदि डिनोमिनेटर हम थर्टी कर लें तो बिल्कुल वही सारे होंगे इंटीजर्स जो इन दोनों, वही सारे होंगे रेशनल नंबर्स जो इनके बीच में होंगे। और एक बात और बताना चाहता हूं कि यहाँ पर हमने सिक्स से मल्टीप्लाई किया है, तो ये जो नंबर मिला है एटीन अपान थर्टी, ये और कुछ भी नहीं थ्री अपान फाइव ही है, मतलब कि कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता।
ये दोनों बस इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन मतलब कि इक्वल ही है, बस यहाँ पर हमें एक कॉमन फैक्टर एक मिल गया है, मल्टीप्लाई कर दिया है सिक्स से बस। तो फोर अपन फाइव के बराबर ये है ट्वेंटी फोर अपन थर्टी और थ्री वन फाइव के बराबर ये है। अब इनके बीच में निकालना है कि फाइव हमें निकालना है रेशनल नंबर्स। तो बस अब कुछ करना नहीं है, यहाँ पर निकल चुका है ऑलरेडी। एटीन के बाद क्या आता है, एटीन के बाद आता है nineteen upon thirty, eighteen upon thirty के बाद आता है नाइनटीन अपान थर्टी, नाइनटीन के बाद क्या आएगा ट्वेंटी अपान थर्टी, उसके बाद आएगा ट्वेंटी वन अपान थर्टी, उसके बाद आएगा ट्वेंटी टू अपान थर्टी, उसके बाद ले सकते हैं ट्वेंटी थ्री अपान थर्टी। थोड़ा सा ये ओके। तो अब देख सकते हैं कि एटीन अपान थर्टी और ट्वेंटी फोर अपान थर्टी के बीच में ये हमें मिल गए हैं फाइव रेशनल नंबर्स, और यही नंबर्स हैं जो आसानी से हमने फाइंड कर लिया। तो देखिए, मैं जब हम लोग जब आंसर निकालते हैं ना, तो जरूरी नहीं है कि जो हम निकाले हैं वही एग्जैक्ट आंसर है, क्योंकि नंबर ऑफ रेशनल नंबर जो होते हैं किसी भी दो नंबर के बीच में इनफाइनाइट होते हैं। तो आप यदि कोई भी फाइव निकाल लेते हो तो ये मत सोचो कि केवल वही एग्जैक्ट होगा, या फिर बुक में आपके आंसर दिया हुआ है तो आप ये, ये मत सोच लेना कि जो बुक में आंसर दिया हुआ है वही एग्जैक्ट है और वही लाना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि रेशनल नंबर का जो नंबर होता है दो नंबर के बीच में वह इनफाइनाइट होता है। मतलब थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में कितने नंबर्स हैं, कितने रेशनल नंबर्स हैं, इनफाइनाइट रेशनल नंबर्स हैं। तो इसीलिए कंफ्यूज मत होइएगा यदि आपका ये आंसर आपके आंसर से मैच नहीं करता तो। तो यहाँ पर हमने निकाल लिया है, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको ये आंसर नहीं लिखना पड़ेगा बल्कि यहाँ पर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं it implies eighteen upon thirty को लिख सकते हैं थ्री वन फाइव, क्योंकि आप कैंसिल कर सकते हैं सिक्स से, सिक्स फाइव जा थर्टी एंड सिक्स थ्री जा एटीन, सो लिख सकते हैं आप इसको थ्री वन फाइव, मतलब ओरिजिनल फिल हमने इतना आ गया। अब ये थ्री फाइव जो है लेस होगा नाइनटीन अपन थर्टी के, और नाइनटीन और थर्टी में कुछ कॉमन फैक्टर नहीं है इसलिए हम ऐसे रख देंगे। और इसके बाद नाइनटीन और थर्टी से जो बड़ा होगा वो आएगा ट्वेंटी अपन थर्टी, इसमें से हम जीरो कैंसिल आउट कर सकते हैं और मिलेगा आपको two upon three. Less than twenty one upon thirty में से हमें कैंसिल आउट हो सकता है थ्री, थ्री वन जा थ्री जीरो हो जाएगा और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, मीन्स मिल जाएगा हमें seven upon ten. Less than यहाँ पे क्या मिल सकता है, टू से कटेगा टू फिफ्टीन जा एंड टू इलेवन जा, मतलब इलेवन अपन फिफ्टीन मिल जाएगा। Is less than thirty twenty three upon thirty, ये तो मतलब कि प्राइम ही है तो बिल्कुल ये रहेगा ट्वेंटी थ्री अपन थर्टी। और ये लेस देन लास्ट में ट्वेंटी फोर अपन थर्टी को कटाएंगे यदि आप सिक्स से, सिक्स फाइव जा हो जाएगा एंड सिक्स फोर जा तो फोर अपन फाइव मिल जाएगा। फाइनली हम देख रहे हैं कि four upon five and three upon five के बीच में हमारे पास आ गए हैं फाइव रेशनल नंबर्स। तो यही हमारे हैं रिक्वायर्ड फाइव रेशनल नंबर्स, लेकिन यही नंबर्स नहीं होंगे हमेशा, कोई दूसरा भी हो सकता है, ठीक है। तो ये एक मेथड है जो हमने अप्लाई किया और इस तरीके से निकाल लिया। तो हमें तो केवल निकालना था फाइव रेशनल नंबर्स ना, तो ये एक मेथड है जिससे हम आसानी से निकाल लिए। तो आप यह लिख सकते हैं कि हेंस, हेंस यहाँ पर लिख सकते हैं five Five required rational numbers, rational numbers between three upon five and four upon five are, लिख सकते हैं यहाँ पर nineteen upon thirty first one हो गया, two upon three, seven upon ten, eleven upon fifteen and lastly twenty three upon thirty. ठीक है, तो ये ऐसे करके आप आंसर लिख सकते हैं। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आ गया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए जितने ज़्यादा हो सके। और यदि कमेंट में कुछ लिखेंगे मेरे लिए तो थैंक यू, बहुत अच्छा रहेगा। Okay, thank you so much for watching, bye.